आज हम जिन कवी का परिशे पहने जा रहे हैं उनका नाम है विश्नु खरे विश्नु खरे का जन 1940 में हुआ और कहां हुआ उनका जन छिंदोवाड़ा मद्यप्रदेश में हुआ क्रिशन कॉलेज इन दौर में 1963 में उन्होंने अंग्रेजी साहिते में क्या खिया में 1962-63 में द्यानिक इंदोर समाच्यार में वे उप्त संपादक रहे उन्नी सो तरेसट से पैंच्छतर तक मद्यप्रदेश तथा दिल्ली के महाविद्यालियों में अध्यन से भी वह जुड़े रहे इसी बीच 1966-67 में लगू पत्रिकाव व्यास का संपादन उन्होंने किया तत पश्यात 1976-84 तक साहित अकादमी में उप्त सच्छ पद पर पदासीन रहे 1985-9 भारत टाइम्स में प्रभारी कार्यारी कारेकारी संपादक के पद पर भी उन्होंने कारे किया बीच में लखनओ, संसकरन तथा, रवी वारिय, मनव भारत टाइम्स, हिंदी और अंग्रेजी टाइम्स ओफ इंडिया में भी संपादन कारे से वे जुड़े रहे 1993 में जैपुर नव भारत टाइम्स के संपादक के रूप में उन्होंने कारे किया इसके बाद जवाहर, लाल, नहरू, स्मारक, संग्रहाले तथा पुस्तकाले में दो वरिष्ट अध्यता रहे अब स्वतंत्र लेखन तथा अनुवाद कारे में रत हैं और चारिक रूप चे उनके लेखन प्रकाशन का आरम 1956 से हुआ पहला प्रकाशन टी एस एलेट का अनुवाद मरू प्रदेश तअने कविताएं 1960 में दूसरा कविता संग्रह उनका एक गयरुमानी समय में 1970 में प्रकाशित हुआ तीसरा संग्रह खुद अपनी आख से 1978 में चौथा सबकी आवाज के परदे में 1994 में पाँच्वा पिछला बाकी तथा छटा काल और अवधी के दर्मियान प्रकाशित हुए एक सीमा सा एक समिक्ष पुस्तक आलोचना की पहली किताब 1983 में प्रकाशित हुई उन्होंने विदेशी कविताओं का हिंदी तथा अंग्रेजी अनुवाद भी किया है उनको फिनलेंड के राश्टिय सम्मान नाइट आफ दा इयर आफ दी वाइट रोज से सम्माने किया गया इसके अत्रिक रगवी साहय सम्मान शिखर सम्मान हिंदी अकादमी दिल्ली का साहित्य सम्मान मैथली शरंगुप्त सम्मान मिल चुका है इनकी कविताओं में जड़ताओं और अमानवी स्थितियों की विरुद सशक्त नैतिक स्वर की अभिवेक्ती हुई है अब यहाँ जो इन्होंने कविता लिखी है उस कविता के बारे में हम थोड़ा परिचे देखें कविता हम विस्तार रूप से कल्प पढ़ेंगे उसका परिचे हम देखें एक कम कविता के माध्यम से कविने स्वतंत्रे उत्तर मता स्वतंत्रता के पश्राद भारती समाज में जो प्रचले ठो रही जीवन शैली को रेखांकित मतलब बताने का प्रयास किया है आजादी हासिल करने के बाद सब कुछ वैसा नहीं रहा जिसकी स्वतंत्रता सेनानियों ने आजादी के सेनानियों ने कल्पना की थी पूरे देश का या कहीं अस्थावान इमानदार और सम्वेदन शील जनता का मोह भंग हुआ मोबंग मतल किसी चीज से विश्वास का उठे जाना परिणाम यह हुआ कि आपसी विश्वास परसपर भाईचारा और सामोहिकता का अस्थां किसने ले लिया धोखा धड़ी आपसी खीचातान और नितां स्वार्थ परक्ता ने लिया और ऐसा मोहौल बनता गया कवी इस मोहौल में स्वयम को असमर्थ पाते वे भी इमानदारों के प्रती अपनी क्या करते हैं सहानुभूती प्रकट करते हैं तथा कुछ ना करने के स्थिति में होने के बावजू स्वयम को ऐसे लोगों के जीवन संगर्ष में बाधक नहीं बनाना चाहते इसलिए वो क्या कहते हैं वह कहते हैं कम से कम एक व्यवधान तो कम ही कर सकता है जो की वह करता है यही कविता का संदेश भी है एक कम आप अपने आप ही समझ रहे हैं एक कम क्या किसी भी कतार में एक वेक्ति के हट जाने से वेक्ति को थोड़ा सा राहत मिलती है किसी राशन की लाइन में अगर एक वेक्ति हट जाता है तो वहां उसका जल्दी नंबर आने की संभावना बढ़ जाती है कहीं किसी चीز की प्राप्ती के लिए पौह से लोग लगे हैं और वहाँ से एक व्रक्ती अपने आपको सवखशा से हटा लेता है तो दूसरे लोगों के लिए एक लाब्धी होता है तो एक कम किसी भी गिंती में से एक को हटा दिया जाए एक चीज एक अंक हटा दिया जाये तो विक्ति में थोड़ी सी गिरावट आती है तो वही है और लेकिन एक व्यापक रूप में क्या है इसे हम कल्प बढ़ेंगे धन्यवाद